नमस्ते फैमिली, कैसे हैं आप लोग? बढ़िया ही होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं बनाऊँगी चने का साग, Hare chane ka saag, जो कि सिर्फ़ ठंडियों में ही मिलता है। सबको पता है, साल भर में एक ही बार इसका सीज़न आता है, मौसम आता है, तो ज़रूर बनाना चाहिए। थोड़ा सा लोगों को टफ लगता है बनाना, इसकी वजह से कोई इसको बनाना नहीं चाहता है। तो आज मैं आपको बताऊँगी कि इजी वे में इसे कैसे बना सकते हैं, है ना। और बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी बन के आता है। और सर्दियों के सीज़न की जो भी डिशेस हैं वो मैं बनाना स्टार्ट की हूँ, तो आप लोग मेरे चैनल पे बने रहिएगा। सब्सक्राइब नहीं किया है, न्यू है, फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरी हरकतों पे आपकी नज़र बनी रहे, है ना। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने अभी पिछली वीडियो डाला था प्याजा पकौड़ा, है ना, बहुत ही टेस्टी बन के आया था वो। तो ठंडियों के सीज़न में तो हम कुछ भी खाएँ, कुछ भी खाएँ, वो सब कुछ मतलब क्लियर है ना, आप समझ गए होंगे मैं क्या कह रही हूँ। तो फ्रेंड्स, ठंडियों में यम्मी यम्मी खाना खाना है आपको, तो चलिए फिर देर ना करते हुए हम चने का साग बनाना स्टार्ट करते हैं।
तो देखिए, इसके लिए मैंने ये चने का साग लिया है। कितना ग्रीन ग्रीन सा है ना फ्रेंड्स। ये पूरा 500 ग्राम है। सर्दियों में चने का साग खाना बहुत ही ज़रूरी होता है और बहुत टेस्टी भी बनता है ये। और ख़ास तौर से तो आ, साल भर तो ये मिलता नहीं है, सिर्फ ठंडियों के सीज़न में ही मिलता है, तो हम सबको खाना चाहिए। और ये मार्केट से आया है इसलिए ये काफ़ी बड़ा बड़ा सा है। हम कोशिश करेंगे कि इसको इस तरीके से छोटा छोटा कर लें। वैसे फ्रेंड्स बहुत ही टाइम लगता है इसमें, तो काफ़ी टफ काम है ये, जल्दी से तो नहीं बनाते बनता है, मगर कोशिश करेंगे आज कि मैं बनाऊँ आपके लोगों के लिए। और ये अगर हम खेतों से लेके आते हैं ना, जो लोग खेत जानते होंगे, गांव जानते होंगे, उनको पता होगा कि खेतों से अगर हम लेके आते हैं तो इसको काफ़ी छोटा छोटा सा तोड़ के लाते हैं। बट मार्केट में क्या होता है ना, वो काफ़ी बड़ा बड़ा सा इस तरीके से टाइट टाइट सा दे देते हैं। और इसको बनाने के लिए मैंने इतना देखिए दो बड़ा चम्मच बेसन लिया है। अगर आपके पास बेसन नहीं है तो आप मक्के का आटा हो तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। और थोड़ा सा मैंने जीरा लिया है और थोड़ी सी हींग ली है। और ये मैंने अदरक लिया है। मैं इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट नहीं डालूंगी, हमारे पास फ्रेश अदरक लहसुन जो है मैं उसी को यूज करूँगी, क्योंकि इसका स्वाद ना बिल्कुल हट के आएगा, बिल्कुल ही एकदम मतलब यम्मी यम्मी सा बनेगा इसकी वजह से। और ये मैं थोड़ी सी हरी मिर्ची को कट किया है मैंने। आप चाहें तो आप लहसुन अदरक का पेस्ट भी यूज कर सकते हैं इसमें। और ये मैंने देखिए लहसुन की कलियाँ ली है, ये थोड़ी सी ज़्यादा ली है।
क्योंकि Hare chane ka saag है तो लहसुन तो डालना बनता है ना। और ये मैंने थोड़ी सी लाल मिर्ची ली है, मसाले इसमें ज़्यादा कोई यूज़ नहीं करने हैं हमें, बस थोड़ा सा यूज़ करूँगी। और ये हल्दी है, हमारी परंपरा के अनुसार कोई भी खाना हम बगैर हल्दी के नहीं बनाते ना तो उसको सोचते हुए मैंने थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा धनिया का पाउडर लिया है। और ये नमक स्वाद के अनुसार लिया है। आपके पास जितना साग हो उस हिसाब से आप नमक ऐड करिएगा। ये मेरा साग जो है ये 500 ग्राम है, इसको मैंने काफ़ी अच्छी तरीके से धुल लिया है। तीन से चार पानी इसको धुलिएगा, क्योंकि इसके ऊपर मिट्टियाँ बहुत ज़्यादा रहती हैं तो अगर आप अच्छे से नहीं धुलेंगे ना तो आपका पूरी पूरी मेहनत ख़राब हो जाएगी, बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा आपका साग। तो इसको पकाने के लिए मैंने लिया है कुकर, और देखिए मैंने गैस ऑन करके इस पर कुकर रख दिया है। आप चाहें तो कढ़ाई में भी ये प्रोसेस कर सकते हैं, बट कुकर में थोड़ा जल्दी भी हो जाता है, इसलिए मैं फटाफट से कुकर में ही कर रही हूँ। अब ये जो साग है इसको मैंने सारा का सारा इसमें डाल दिया है उठा के, और अब इसमें मैं डालूँगी दो ग्लास पानी। फ्रेंड्स, इसमें जो पानी हम डाल रहे हैं इसी पानी को पूरे साग बनाने के प्रोसेस में या भाजी बनाने के प्रोसेस में यूज करेंगे, अदर और कोई पानी हम इसमें नहीं डालेंगे। इस वजह से मैंने इसमें दो ग्लास पानी ऐड कर दिया है अभी, क्योंकि जब ये बॉयल होगा तो इसके अंदर से कुछ प्रोटीन्स, कुछ विटामिन्स जो हैं वो पानी में जाएंगी और उस पानी को हम फेंकेंगे नहीं, उसको रीयूज़ करेंगे। और साग हमारा जो है वो बॉयल हो गया है, उसको मैंने साइड में रख दिया है। जब तक कुकर ठंडा होता है तब तक हम एक टमाटर बॉयल कर लेते हैं, क्योंकि जो कच्चा साग खाए होंगे, खेतों में जाके खाए होंगे, उनको पता होगा कि साग के ऊपर एक खट्टा सा वो होता है, है ना, नमकीन सा स्वाद रहता है उस पर, बट वो खेतों में ही रहता है, मार्केट में आपको नहीं मिलेगा। जो मार्केट के साग है उसमें नहीं मिलते हैं, है ना, क्योंकि उतना फ्रेश भी नहीं रहता है ये साग जितना हम लोग खेतों से खाते हैं तो रहता है। मैं कोशिश करूँगी कि अगर मैं जाऊँ तो आप लोगों को इस चीज़ का खेत दिखाऊँगी, अगर मैं गाँव गई तो, और किस तरीके से खाते हैं, किस चीज़ से खाते हैं वो भी ज़रूर दिखाऊँगी। वेट करिएगा, दो ही चार दिन में शायद मैं दिखाऊँ। और देखिए साग हमारा बिल्कुल अच्छी तरीके से बॉयल हो गया है। अब हम इसको अलग कर लेंगे। उसका पानी देखिए कितना हल्का सा रेड रेड सा कुछ इस तरीके का है ना, तो इसका मतलब कि साग के अंदर से जो भी आ, कुछ प्रोटीन मिनरल्स वगैरह जो निकले हैं वो इसी में है, तो मैं इसको अलग नहीं करूँगी। और इधर देखिए हमारा टमाटर भी जो है ना वो बॉयल हो गया है। तो इस साग में हल्का सा खट्टापन लाने के लिए हमें टमाटर यूज करना पड़ रहा है। अगर आपके पास अमचूर पाउडर हो तो आप थोड़ा सा उसको भी यूज कर सकते हैं। और यूपी स्टाइल, देसी स्टाइल साग को हम बना रहे हैं, इस वजह से मैंने लोहे की कढ़ाई यूज की है। अगर आपके पास हो तो आप यूज करिएगा, ना हो तो ना करिएगा।
और इस लोहे की कढ़ाई में मैं सबसे पहला प्रोसेस जो है, वो बेसन को भून लेंगे। बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा, वो कच्चे ही इसी तरीके से आटा, बेसन, जो कुछ भी लेते हैं इसमें ऐड करने के लिए, वो बिल्कुल कच्चा ही रखते हैं और उसमें पानी मिलाएँगे, घोल बनाएँगे और डाल देंगे। ये बात तो मेरे को बिल्कुल भी नहीं समझ में आती है कि उसका स्वाद कैसा आता होगा। तो आप ये गलती बिल्कुल भी मत करिएगा कि आप कच्चा घोल बनाएँ और डाल दें। तो उधर मैंने अपना बेसन भून लिया है। मुझे थोड़ा जल्दी जल्दी सा बनाना है। इस वजह से मैं थोड़ा जल्दी कर रही हूँ। हमारी लेडीज़ें समझ सकती हैं <laughs> कि मैं क्यों कर रही हूँ। और उस साग को उस मिक्सी के जार में मैंने अच्छी तरीके से पीस लिया है, अभी मैं आपको दिखाऊँगी। और अब मैं कढ़ाई में डाल दी हूँ तेल। ये सरसों का तेल है। सरसों के तेल में बनी हुई चीज़ें बहुत ही टेस्टी होती हैं। और तेल मुझे थोड़ा सा कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा और ऐड कर दिया है उसमें। हमारा तेल जो है इधर गर्म हो रहा है। और साग को बारीक बारीक अगर आप काट पाएँ तो बहुत ही अच्छा होता है, लेकिन उस तरीके से तो अब हम लोग नहीं काट पाते हैं जिस तरीके से पहले दादी नानी लोग काट देती थी, है ना? तो उसको इजी बनाने के लिए हम लोग मिक्सी का यूज़ करते हैं और इसका एक अच्छा सा बारीक सा फाइन बैटर पीस के तैयार कर लेते हैं। टेस्ट वही आता है, ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं होता है बहरहाल। और इधर हमारा तेल जो है वो गर्म हो रहा है। chane ka saag एक बार ज़रूर बना के खाइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि मैं कोई भी हरकत करूँ अपने चैनल पे तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके, सबसे पहले आप तक जा सके। और अगर आज की मेरी वीडियो पसंद आई हो आपको या पसंद आए तो मेरे चैनल को अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर लीजिएगा, इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि वो भी इसका लाभ उठा पाएँ, है ना। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। और सबसे पहले हम इसमें डालेंगे लहसुन। बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा कि वो सबसे पहले जीरा और हींग ऐड करेंगे, कोई भी चीज़ बनाते हैं तो। लेकिन मैं लहसुन यूज़ कर रही हूँ। थोड़ा सा मैंने कट करके डाला और थोड़ा सा इस तरीके से साबुत डाला है। साबुत लहसुन का जो स्वाद है ना साग में वो बिल्कुल हट के आएगा, बिल्कुल निखर के आता है। तो आप भी इसी तरीके से यूज़ करिएगा। और मैंने अभी इसमें जीरा वगैरह बिल्कुल नहीं ऐड किया है, क्योंकि क्या होता है ना, लहसुन पकने में टाइम लगता है और उतनी देर में हमारे जीरे और हींग का स्वाद जो है वो ख़राब हो जाता है। तो सबसे पहले लहसुन ही ऐड करिएगा।
एक एक चीज़ बहुत ध्यान से देखिएगा और सेम इसी प्रोसेस से बनाइएगा। और एक रिक्वेस्ट हमारी और है आप लोगों से आ, कुछ भी बनाइए तो एक ही वीडियो को देखिए। बहुत सारे लोग क्या करते हैं ना थोड़ा सा यहाँ देखा थोड़ा वहाँ देखा और बना लिए और उसके बाद कंप्लेन करते हैं कि यूट्यूबर जो कुछ किचन में बना के दिखाते हैं ना वो सही से बनता नहीं है है ना? तो अब मैंने इसमें जो जीरा हींग था उसको भी ऐड कर दिया है क्योंकि थोड़ा सा हमारा लहसुन पक गया है उसके बाद इसमें हमने ऐड कर दिया है अदरक। अदरक एक इंची का टुकड़ा था, उसको मैंने इस तरीके से कद्दूकस करके लिया था। और ये अब मैंने सबसे लास्ट में इसमें डाल दिया है हरी मिर्ची। अब ये एक भी चीज़ जलेगी नहीं और सब बिल्कुल परफेक्टली पक के आएगा, कोई चीज़ कम या ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं होगा। cooking का यही एक फंडा है कि हम कौन सी चीज़ कब ऐड करें, है ना? तो उसका स्वाद जो है वो बिल्कुल हट के आएगा, बिल्कुल निखर के आएगा। अगर आपको इस चीज़ की जानकारी हो जाएगी तो कि कौन सी चीज़ कब ऐड करनी है। और देखिए मैंने आपको दिखाया कि मैंने साग को अच्छी तरीके से मिक्सर में पीस लिया है और इधर हमारा तड़का जो है आ, कई जगहों पे इसको भंगार भी बोलते हैं, है ना? आ, वो भी पक गया है और उसमें मैंने अब वो जो टमाटर मैंने लिया था उसका छिलका उतार के पीस लिया और उसको भी ऐड कर दिया। और इसमें मैं थोड़ी सी हल्दी ऐड कर रही हूँ। हल्दी थोड़ा कम ही ऐड करिएगा क्योंकि इसका हरापन जो है वो बना रहे, है ना? उसकी ग्रीननेस जो है वो ख़राब ना हो, ख़त्म ना हो, इसके लिए थोड़ा सा ही ऐड करिएगा। और मैंने थोड़ी सी धनिया पाउडर जो था उसको ऐड कर दिया है, ज़रा सा लाल मिर्ची ऐड कर दिया है। आप चाहें तो लाल मिर्ची जो है उसको स्किप भी कर सकते हैं, उसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है है ना? हल्का सा कलर के लिए मैंने ऐड कर दिया है, वो कश्मीरी लाल मिर्ची है जो मैंने ऐड किया है। और देखिए हमारा मसाला कितनी अच्छी तरीके से पक रहा है। लोहे की कढ़ाई तो साग में जान ला देती है, तो अगर आपके घर में ना हो तो एक आप ज़रूर लेके रख लीजिए, क्योंकि साग वगैरह बनाने के लिए हम लोहे की कढ़ाई, आयरन की कढ़ाई जो होती है ना, इसको यूज करें तो बहुत ही अच्छा होता है। हमें आयरन भी मिलता रहता है इससे, तो हमें अलग से आयरन की टैबलेट लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और अब देखिए मैंने इसमें जो बेसन लिया था उसका घोल बना लिया है। डायरेक्टली आप बिल्कुल ना ऐड करिएगा, डायरेक्टली ऐड करने से क्या होता है ना, गुठलियाँ बन जाती हैं। तो इस तरीके से बेसन का घोल बना के मैंने इसमें ऐड कर दिया है। आप सोच रहे होंगे चने के साग में बेसन का क्या काम है, तो मैं आप ये भी क्लियर कर देती हूँ। बेसन क्या है ना, हमारे चने के साग को एक मॉइस्चर देगा, है ना, वो आपस में उनको जोड़ के रखने का काम करेगा। नहीं तो चने का साग क्या होता है ना, थोड़ा सा देसी स्टाइल में बोलूँ ना तो बोलते हैं कि थोड़ा सा खुर्स होता है, मेरी दादी लोग ऐसा बोलती थी, है ना। तो उसको एक बाइंडिंग देने के लिए मैंने थोड़ा सा बेसन ऐड किया है और अब मैंने इसमें डाल दिया है
जो चने का पेस्ट बना के रखा था उसको और अच्छी तरीके से इस तरीके से देखिए मिला लेंगे। ये पकना स्टार्ट हो गया है। इसमें सारी चीज़ें मैं पकी हुई ऐड की हूँ। अगर आप ध्यान दिए हो तो इसमें मैंने कोई भी चीज़ कच्चा नहीं ऐड किया, ना तो पानी, ना तो कोई टमाटर, कुछ भी नहीं ऐड किया है। तो ज़्यादा इसको बाद में पकाने की ज़रूरत नहीं होती है। फिर भी मैं एक बार इसको अच्छी तरीके से जला के पका लूँगी थोड़ा सा, ताकि और अच्छा सा स्वाद आ जाए इसमें और निखर के इसका स्वाद आए। तो देखिए बिल्कुल परफेक्ट हमारा साग जो है बन के रेडी हो गया है। कई लोग बोलेंगे ना कि घी में बनाइए तो ज़्यादा बेटर बनता है, बट मैं ऐसा नहीं मानती हूँ। घी में बनी हुई चीज़ें जो है ना मुझे थोड़ा सा, मैं, मेरा अपना ओपिनियन है, उसका स्वाद जो है थोड़ा सा कम आता है। मिठाइयाँ वगैरह तो बनती हैं, बट साग सब्जियाँ जो हैं वो मस्टर्ड ऑयल में बनाइए वो ज़्यादा बेटर रहता है, है ना। तो देखिए कितने अच्छे से हमारा साग पक रहा है, बिल्कुल पक के रेडी हो गया। मैंने गैस को ऑफ कर दिया है। अब हम इसको कर लेंगे सर्व। तो मैंने एक ही जगह कैमरा सेट कर रखा है, इसलिए मुझे थोड़ी सी दिक्कत हो रही है आप लोग को दिखाने में। ये मैंने इस तरीके का एक बोल ले रखा है जिसमें मैं इस साग को सर्व करूँगी। और इस चने के साग को ढाबा स्टाइल भी बोल सकते हैं, यूपी स्टाइल भी बोल सकते हैं, देसी स्टाइल भी बोल सकते हैं, कुछ भी बोल सकते हैं। देखिए कितना यम्मी यम्मी सा बन के आया है। और इसको सर्व किस तरीके से किया जाता है ज़रूर ध्यान दीजिएगा। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ। इस तरीके से बीच में होल बना दीजिए, थोड़ी सी जगह बना दीजिए। किसी को भी सर्व करिए तो इसी तरीके से सर्व करिएगा। इसके ऊपर से मैं डाल रही हूँ दो चम्मच देसी घी। अब देखिएगा इस देसी घी का स्वाद जो है ना, मैं बता नहीं सकती हूँ कितना निखर के आएगा, कितना टेस्टी हो जाएगा ये साग। तो आप ज़रूर बनाइएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा कि आपको कैसा लगा। मेरी वीडियो पसंद आती हो तो मेरे चैनल को मैं फिर से कहती हूँ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और अपने अपनों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इच्छा हो तो लाइक भी कर दीजिएगा।